नमस्कार, Competition Community में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं हेमंत प्रधान। आइए फ्रेंड, आज हम पढ़ते हैं कॉम्पिटिटिव साइंस में हमारे अगले महत्वपूर्ण टॉपिक को, that is about science and technology in India, जिसमें कि हम समझेंगे कि किस प्रकार भारत में साइंस एंड टेक्नोलॉजी का डेवलपमेंट होता चला गया। क्या आपको पता है कि आजादी के पूर्व और आजादी के बाद भारत में डिफरेंट टाइप की टेक्नोलॉजी किस प्रकार आती चली गई और स्टैब्लिश होती चली गई। और प्रेजेंट सिनेरियो में जब हम देखते हैं, हम one of the leading nation है, टॉप फाइव नेशन में हमारे साइंस एंड टेक्नोलॉजी का सेक्टर है। तो इस टॉपिक में आपको ये कंसेप्ट बनाने में काफी हेल्प मिलेगी कि किस प्रकार भारत में आजादी के बाद फाइव ईयर प्लान्स आते चले गए, भारत के ग्रोथ और डेवलपमेंट होते चले गए। सिमिलरली भारत में साइंस एंड टेक्नोलॉजी के सेक्टर में भी डिफरेंट टाइप की अलग-अलग टेक्नोलॉजी डिफरेंट अलग-अलग डिकेड्स में यहां पर स्टैब्लिश होती चली गई। अगर ये कंसेप्ट या ये जर्नी को आप समझ लेते हैं तो आप CGPSC mains में पेपर नंबर टू में आंसर राइटिंग कर सकेंगे बहुत अच्छी तरह से। ऐसे राइटिंग का पार्ट होगा क्योंकि ये वो वर्ष है जब हम चंद्रयान जैसे बड़े-बड़े मिशन किए हैं। अपकमिंग ईयर्स में हम अगले वर्ष ही हम गगनयान जैसे बहुत बड़े प्रोजेक्ट करने वाले हैं। इंडिया फाइव जी से सिक्स जी की ओर जाने वाला है और इंडिया में अगर आप आगे बात करें कि बहुत नए-नए प्रकार के यहाँ पे न्यूक्लियर पावर सेंटर स्टैब्लिश होने वाले हैं। भारत में एग्रीकल्चर के सेक्टर में, बायोटेक्नोलॉजी के सेक्टर में, या फिर कहा जाए हम डिफेंस के सेक्टर में भी बड़े-बड़े प्रोजेक्ट अपकमिंग ईयर्स में करने वाले हैं। तो इसलिए इस जर्नी को अगर आप समझ लें तो आगे की जर्नी को बहुत बेहतर तरीके से आप कनेक्ट कर सकेंगे। तो आइए हम पढ़ते हैं science and technology in India में, जहां पर हम डिफरेंट टाइप के इन कॉम्पिटिटिव पार्ट्स को समझ पाएंगे। कॉम्पिटिटिव साइंस जिसमें कि हम general science, environment and technology का पार्ट कवर करते हैं, तो आज हम इस टेक्नोलॉजी के एक सेगमेंट को कवर करेंगे। This competitive science is powered by a tricks, MCQ, important facts and the motivation. So आज के टॉपिक पर हम फोकस करते हैं, ये है डिफरेंट टाइप की टेक्नोलॉजी, जिसमें कि आज जब हम इस युग में जी रहे हैं, जब हम फाइव जी यूज कर रहे हैं, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एंड रोबोटिक्स का जमाना है। लेकिन क्या आपको पता है कि इस प्रकार की जो टेक्नोलॉजी का पूरा ये जो चेन देख रहे हैं, ये चेन का ओरिजिन कहां से हुआ और किस प्रकार ये टेक्नोलॉजी आगे बढ़ती चली गई। लाइक आप nuclear technology, defence technology, space technology, information and communication technology, agriculture technology, biotechnology, nano technology, और आप देखते हैं इसी आईसीटी से ही रिलेटेड एक टॉपिक है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एंड आ, कहा जाए रोबोटिक्स। तो इस प्रकार ये कंप्लीट टेक्नोलॉजी के सेगमेंट को कवर करेगा। हालांकि हमने यहां पर मेडिकल टेक्नोलॉजी को यहां पर शामिल नहीं किया है, है ना। Indian Council of Medical Research का जो एक, जो सबसे बड़ी संस्था है, है ना, उसी के अंडर एम्स आते हैं, तो वो सब चीजों को यहां हमने स्किप किया हुआ है। बट बाकी टेक्नोलॉजी को आप बहुत कॉन्फिडेंटली और बहुत सरल शब्दों में इसे समझ पाएंगे कि किस प्रकार कोई टेक्नोलॉजी स्टैब्लिश हुई, कैसे आगे बढ़ी और प्रेजेंट सिनेरियो क्या है। ठीक है, चलिए हम स्टार्ट करते हैं। हम अलग-अलग टेक्नोलॉजी के डेवलपमेंट पार्ट को समझते हैं। तो मैं आप लोगों को एक जर्नी बता देता हूं। ये जर्नी ये है कि कैसे एक जगह से स्टार्ट हुई थी ये टेक्नोलॉजी और कैसे आगे बढ़ती चली गई। अगर यहां पर पूछा जाए कि साइंस एंड टेक्नोलॉजी का डेवलपमेंट कहां से स्टार्ट हुआ था, तो थोड़ा यहां पर फोकस करनी है। देखो, एक बात समझनी है कि 1940 के डिकेड को हम कहते हैं मॉडर्न साइंस एंड टेक्नोलॉजी का डिकेड, यानी आधुनिक विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी का दशक कहा जाता है। कब? 1940 को। एक्चुअल में उसके पीछे की जर्नी मैं अभी थोड़ी देर बाद बताने वाला हूं। यहां पर उसके पहले यह समझ लें कि जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट हुआ, तो देखो ये 1940 से स्टार्ट हुआ था और आगे बढ़ता चला गया। हम मॉडर्न साइंस एंड टेक्नोलॉजी के पॉइंट ऑफ व्यू से समझ रहे हैं। उसके बाद देखते हैं कि अलग-अलग टेक्नोलॉजी आती गई। 1958 में एक टेक्नोलॉजी आई, उसके बाद देखते हैं 1962 में एक टेक्नोलॉजी आई, इसके बाद देखते हैं कि यहां पर 1976 में एक टेक्नोलॉजी आई। कौन-कौन सी टेक्नोलॉजी, अगर इसको नाम लिखा जाए मैं उसे भी लिखूंगा, लेकिन पहले ये जर्नी को कंप्लीट कर लेते हैं। फिर 1984 85 में एक टेक्नोलॉजी स्टैब्लिश हुई। इसके बाद हम बात करते हैं लाइक कि नाइनटीन, 1984 85 के बाद सीधा सीधा आता है वर्ष 2001 का टेक्नोलॉजी, और इसके बाद ये आगे जो है प्रेजेंट सिनेरियो है। ठीक है, यहां पर इस चीज को थोड़ा समझें आप फ्रेंड्स। यहां पर एक बात समझनी है कि भारत में चार ऐसे महत्वपूर्ण टेक्नोलॉजी थे जो आजादी के पहले स्टैब्लिश हो गए थे। चार महत्वपूर्ण टेक्नोलॉजी जो आजादी के पहले स्टैब्लिश हुए थे वो कौन-कौन से हैं, ये चीजें भी जान लेते हैं भाई। एक हुआ था, याद रखना, ये आप इससे समझ सकते हैं, Indian Council of Agriculture Research यानी एग्रीकल्चर टेक्नोलॉजी। ठीक है, ये आईसीएआर की स्थापना कब हुई थी कहा जाए, प्रश्न पूछा जाता है, तो ये पॉइंट भी याद रखें, 1929 में हुई थी। उस समय Indian Council of Agriculture Research जो था, Imperial Council of Agriculture Research था, क्योंकि हम ब्रिटिश इंडिया हुआ करते थे। वैसे है ना, ये पॉइंट क्लियर हुआ। वैसे ICMR Indian Council of Medical Research जिसे आज हम पढ़ते हैं, जिसके अंडर एम्स वगैरह आते हैं, ये आईसीएमआर उस, उस समय Imperial Council of Medical Research हुआ करता था, जिसकी स्थापना 1911 में कर दिया गया था। ठीक है, दो महत्वपूर्ण बातें समझ में आई। और तीसरा जो देख रहे हैं, ये 1940 के डिकेड में एक संस्था निर्मित हुई थी, है ना। एक्चुअल में 1942 का ईयर था, 1940 के डिकेड को कहा जाता है मॉडर्न साइंस एंड टेक्नोलॉजी का डिकेड, और उसी डिकेड में 1942 आया था, तो ये था भारत की साइंस एंड टेक्नोलॉजी की सबसे बिगेस्ट ऑर्गेनाइजेशन, जिसे कहते हैं CSIR। क्या कहा जाता है? CSIR, council of scientific and industrial research, वैज्ञानिक एवं औद्योगिक अनुसंधान परिषद। Is it clear? अच्छा, तो 1 2 3, तीन चीजें हो गई। अब एक और जो चीजें आई थी वो आया था कि भाई भारत में 1945 को Tata institute of fundamental research TIFR की स्थापना हुई थी। तो 1945 भी आजादी के पहले है, 42 भी आजादी के पहले है। नाइनटीन फोर्टी, नाइन, 1911 में ICMR, imperial council of medical research, और उसके बाद देखते हैं imperial council of agriculture research, जिसमें इंपीरियल के जगह इंडियन जुड़ जाएगा, Indian council of medical research. तो ये सब देख रहे हैं बिफोर इंडिपेंडेंस स्टैब्लिश हुई थी। ये Tata institute of fundamental research जो है ये न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी का एस्टैब्लिशमेंट है। ये council of scientific and industrial research overall Bharat में साइंस एंड टेक्नोलॉजी का पहली बार यहां पर एक सिस्टमेटिकली आगे ग्रो एंड डेवलपमेंट करने के लिए ये एस्टैब्लिश हुआ था टेक्नोलॉजी। ये आपका मेडिकल जो है टेक्नोलॉजी है, यानी कि हेल्थ टेक्नोलॉजी का पार्ट है, और यहां पर एग्रीकल्चर टेक्नोलॉजी। समझ में आया? अच्छा, अब 1958 में डिफेंस टेक्नोलॉजी, रक्षा प्रौद्योगिकी आया। 1962 में हम देखते हैं कि यहां पर स्पेस टेक्नोलॉजी का एस्टैब्लिशमेंट हुआ। जब भारत में क्या है, जब भारत में Indian space research organisation ISRO की स्थापना होने वाली थी, उसके पहले कि Indian national committee for space research INCOSPAR बना। इसके बाद आगे 1969 में इसरो बना है भाई। तो लेकिन स्पेस टेक्नोलॉजी तो स्टैब्लिश 1962 में हो गई थी। आगे 1976 में देखते हैं नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर, ये सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी की स्थापना हो गई भाई, है ना, याद रखना ये एनआईसी उसकी जो है सबसे बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है। और उसके बाद 1984 में, 84-85 में एक्चुअल में आईसीटी का जो है भारत में प्रवेश माना जाता है। याद रखना 1976 एनआईसी का एस्टैब्लिशमेंट ईयर है, बट भारत में आईसीटी कब एंटर किया तो वो 1984-85 को माना जाता है। क्यों? क्योंकि इसी समय भारत की फर्स्ट कंप्यूटर पॉलिसी आई थी, ठीक है, ये सेंटर्स बना था और ये क्या है, टेक्नोलॉजी भारत में एंटर किया था, ठीक। यहां पर सन 2001 की बात करेंगे तो भारत में नैनो टेक्नोलॉजी आया था। ये आपके लिए थोड़ा नया है बट इंपॉर्टेंट है, आगे मैं समझाऊंगा। अब इस जर्नी को अगर आपने देखा, समझा, रिलेट करने का प्रयास किया, इसे और अच्छी तरह से क्लियर करते हैं। देखो अब भारत में ये जो टेक्नोलॉजी अलग-अलग आती चली गई, तो ये टेक्नोलॉजी तब आगे बढ़ेगी जब दो महत्वपूर्ण चीजें होंगी। पहला कि उससे रिलेटेड पॉलिसी बनाएगी, और पॉलिसी कौन बनाते हैं भाई, नीतियां कौन बनाते हैं, कमीशन वाले बनाते हैं, आयोग बनाती है। चाहे स्पेस का हो तो स्पेस कमीशन बनाएगा, डिफेंस का हो तो डिफेंस कमीशन बनाएगी, है ना, न्यूक्लियर हो तो न्यूक्लियर का जो है एटॉमिक एनर्जी कमीशन बनाएगा। तो यहां पर एक बात समझें कि आयोग जो है पॉलिसी बनाएगी और विभाग यानी डिपार्टमेंट उसे एग्जीक्यूट करेगी। जैसे अभी हम लेटेस्ट में चंद्रयान थ्री को लेकर बात कर रहे हैं, चंद्रयान थ्री कब छोड़ा जाएगा, बजट कितना होगा, लाइक क्या-क्या चीजें इसमें रिक्वायरमेंट पड़ेगी, ये सब चीजें जो हैं पॉलिसी मेकर पहले डिसाइड करते हैं, यानी इसरो का जो कमीशन है, यानी कि सीधा-सीधा स्पेस कमीशन ही डिसाइड करेगा। लेकिन उसे एग्जीक्यूट करने के लिए कौन करेंगे, अलग-अलग डिपार्टमेंट वाले, कोई इंजन्स बनाएंगे, कोई क्या है आपके लॉन्चर्स बनाएंगे, कोई इसमें रिलेटेड डिफरेंट टाइप के पेलोड्स बनाएंगे। तो बातें समझ में आ रही होगी, आयोग जो है पॉलिसी मेकर होते हैं और डिपार्टमेंट उसे एग्जीक्यूट करते हैं। चाहे गगनयान को लेकर कहें, जैसे दस हजार करोड़ से गगनयान प्रोजेक्ट हम बनाए हैं, तो गगनयान प्रोजेक्ट का जो है लाइक पॉलिसी मेकर कौन है, कमीशन है, जिसे अप्रूव करेंगे पीएमओ, क्योंकि प्रधानमंत्री इन सबके हेड होते हैं। और उसके बाद जो है उस गगनयान को अप्रूव होने के बाद उसे रियल में एग्जीक्यूट करने का काम कौन करेगा, रिलेटेड डिपार्टमेंट यानी स्पेस का डिपार्टमेंट, जिसमें अलग-अलग डिपार्टमेंट इन्वॉल्व होगा। तो भारत में जो अलग-अलग टेक्नोलॉजी अभी आपने जो सुना समझा, इसी टेक्नोलॉजी का जो डिपार्टमेंट अलग-अलग बनता चला गया। ये भारत में कितने साइंस एंड टेक्नोलॉजी के डिपार्टमेंट हैं, छह। भारत में साइंस एंड टेक्नोलॉजी का टोटल डिपार्टमेंट कितना, ओनली सिक्स है। जिसमें कि एक बात समझें कि सबसे नीचे से को देखें आप तो चीजें स्पष्ट होंगी। एटॉमिक एनर्जी डिपार्टमेंट या डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी, जिसे क्या कहा जाता है, डीएई कहा जाता है, 1954 में स्टैब्लिश हुआ। लेकिन आपको यहां पर थोड़ी देर पहले बताया था Tata institute of fundamental research, वो 1945 में बन गया। लेकिन यहां पर देखना ये क्या है, आपका डिपार्टमेंट है, यहां एग्जीक्यूशन फास्ट होने वाला है। अगर आपको कहा जाए डिपार्टमेंट एटॉमिक एनर्जी कमीशन कब बना, परमाणु ऊर्जा आयोग कब बना, तो वो 1948 में था। यहां पे नीतियां बनी होंगी, यहां पे एग्जीक्यूशन फास्ट हुआ होगा, ठीक है, ये अंडरस्टूड है। वैसे बात करेंगे भारत में स्पेस डिपार्टमेंट कब बना भाई, ये बना है 1972 में। लेकिन थोड़ी देर पहले देखे थे इसरो 1969 में बना। 1962 में इनकोस्पार कमेटी बनी, जो स्पेस को लेकर वहां हमारा पहला वहां पर हम ओरिजिन रख रहे थे, नींव रख रहे थे।
ठीक है। वैसे हम बात करते हैं बायोटेक्नोलॉजी डिपार्टमेंट, यहां पर बना 1986 में। सिमिलरली हम बात करते हैं department of scientific and industrial research, देखो ये डिपार्टमेंट है और सीएसआईआर काउंसिल था जो 1942 में बना, और ये department of science scientific and industrial research 1945 में बन रहा है। सिमिलरली यहां पर science and technology department Bharat में आफ्टर इंडिपेंडेंस 1971 में बना, तो उससे पहले नहीं था क्या? था, लेकिन उस समय सब चीजें उसी में एनवायरमेंट, उसी में अर्थ साइंस, उसी में क्या है टेक्नोलॉजी, सब चीजें मर्ज थी। डेडिकेटली या सेपरेटली पहली बार साइंस एंड टेक्नोलॉजी डिपार्टमेंट जो बना है वो 1971 में बना है। इसे आजकल और ज्यादा मल्टीपल और ज्यादा सेगमेंट में डिवाइड कर दिए, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी को अलग से बना दिए हैं भाई, एनवायरमेंट को अलग से बना दिए हैं, एग्रीकल्चर को अलग से बना दिए हैं। आई होप ये बातें समझ में आ रही होंगी। तो ये अलग अलग डिपार्टमेंट है। बीच में एक देख रहे हैं डिपार्टमेंट ओशनिक डेवलपमेंट, यानी कि कहा जाए महासागरीय विकास विज्ञान विभाग। तो यहां पर कुछ अलग अलग आपने डिपार्टमेंट देखा, मतलब ये भारत के वो छह प्रमुख साइंस एंड टेक्नोलॉजी के डिपार्टमेंट हैं। आप ये देख के थोड़ा सा आपको बहुत लेंदी जरूर नजर आ रहा होगा, लेकिन याद रखना जब भी नेशनल लेवल का एग्जाम्स हो, खासकर UPSC लेवल के एग्जाम हो, यही डिपार्टमेंटल से रिलेटेड चीजें ही पूछी जाती हैं। या फिर अगर आप राज्य स्तरीय पेपर में जब आंसर राइटिंग करेंगे, ट्रस्ट मी ये वो वो इंपॉर्टेंट कंटेंट है जिसको आप एक बार मेंशन कर देंगे तो आपका ऐसे का वैल्यू एडिशन हो जाता है। ठीक है, अब हम क्या पकड़ेंगे, एक एक टेक्नोलॉजी को पकड़ते हुए उसको क्या करेंगे, उसे डिकोड करना स्टार्ट करेंगे और बिल्कुल सरल शब्दों में करेंगे कि उस टेक्नोलॉजी के फादर कौन थे, कब एस्टैब्लिश हुआ, कब आगे बढ़ा, समथिंग लाइक दैट. ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। और उसके पहले एक छोटी सी पार्ट ये भी बता देता हूं भाई, जब अलग अलग पॉलिसीज बनेंगे, अलग अलग, जैसे हमारे भारत में आफ्टर इंडिपेंडेंस फाइव ईयर प्लान्स बनते चले गए कि नहीं। 1951 भारत को देखो, 1950 में हमारा संविधान लागू हुआ, 47 में हमको आजादी मिली, लेकिन 51 से हमारे फाइव ईयर प्लान्स बनते चले गए। तो यहां पर वो ग्रोथ एंड डेवलपमेंट का बेसिक सिनेरियो को आप उसके बेस पे एक्सप्लेन कर सकते हैं। तो भारत में साइंस एंड टेक्नोलॉजी का जो पॉलिसी बनता था, है ना, जो नीतियां बनती थी जिसमें कि किस टेक्नोलॉजी, किस पॉलिसी में किसको ज्यादा प्रायोरिटी देनी है, तो यहां पर भारत की पहली विज्ञान नीति आई थी 1958 में। भारत की पहली विज्ञान नीति आई थी 1958 में, जिसे कहा जाता है साइंटिफिक पॉलिसी रेजोल्यूशन, वैज्ञानिक नीति संकल्प नाम से जाना जाता है, जब हमारी दूसरी पंचवर्षीय योजना चल रही थी। अगर हम दूसरी साइंस पॉलिसी की बात करते हैं, इंदिरा गांधी के समय में आई थी। यहां प्रधानमंत्री का नाम उल्लेख इसलिए कर रहे हैं क्योंकि अल्टीमेटली उसके सबसे हेड कौन होते हैं, प्रधानमंत्री ही होते हैं। जैसे भारत की साइंस एंड टेक्नोलॉजी की सबसे बड़ी ऑर्गेनाइजेशन का नाम क्या है, CSIR, council of scientific and industrial research, अभी थोड़ी देर पहले बताया, वैज्ञानिक एवं औद्योगिक अनुसंधान परिषद, उसके भले कोई डायरेक्टर जनरल होंगे, लेकिन उनके ऊपर कौन बैठेंगे? प्रधानमंत्री बैठेंगे। भाई इसरो के चेयरमैन कौन है? वो एस सोमनाथ साहब हैं, लेकिन उनके ऊपर अगर बात करेंगे वो पीएमओ के अंदर आते हैं सब। ठीक है, ये बात समझ में आ रही है, इसलिए हम प्रधानमंत्री का नाम उल्लेख कर रहे हैं यहां पर। तो 1983 में हम पहली बार टेक्नोलॉजी को लेकर सेल्फ रिलायंट बनेंगे, आत्मनिर्भर जो है हमारी टेक्नोलॉजी को बनाएंगे, इसलिए हमने यहां पर ऑब्जेक्टिव रखा आत्मनिर्भरता का, कि सेल्फ रिलायंट बनेंगे, आत्मनिर्भर बनेंगे, सेल्फ इंडिपेंडेंट बनेंगे टेक्नोलॉजी के सेक्टर में। उसके बाद देखेंगे ये वो समय था 1993 में जब हमारी तीसरी विज्ञान नीति नहीं आई थी, बल्कि एक सप्लीमेंट्री साइंस पॉलिसी आई थी। आप सभी को पता होगा कि भारत की इस समय माली हालत बहुत खराब थी। 1991 में हमको क्या है, हमारी इकोनॉमी को ओपन करना पड़ा, हमको लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन करना पड़ा। और इस समय क्या हमने अलग से साइंस एंड टेक्नोलॉजी में कोई भारी भरकम बजट नहीं दिया, बल्कि हम एक सप्लीमेंट्री साइंस पॉलिसी लाए। मतलब पहले जो साइंस पॉलिसी चल रही थी उसमें कुछ पॉइंट्स ऐड कर दिए और ये पॉलिसी के हिसाब से आगे हम नए नए ऑब्जेक्टिव सेट करते चले गए। उसके बाद भारत की इकोनॉमी बेहतर हो गई। वापस देखते हैं सन 2003 में वाजपेयी साहब प्रधानमंत्री थे। उस समय भारत में पहली बार साइंस और टेक्नोलॉजी को साथ में लाया गया। यानी साइंस अपने दिशा में रिसर्च कर रही थी, टेक्नोलॉजी अपने दिशा में रिसर्च कर रही थी। भाई टेक्नोलॉजी किसे कहते हैं? साइंस के एप्लीकेशन पार्ट को टेक्नोलॉजी कहते हैं, उसके अनुप्रयोगात्मक भाग को प्रौद्योगिकी कहते हैं। तो साइंस और टेक्नोलॉजी दोनों अलग अलग दिशा में लाया गया जा रहा था, उनको करीब लाया गया, मतलब comes together, science and technology comes together और आगे रिसर्च किया गया। मतलब विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी को साथ लाके उसको एक समन्वय तरीके से, है ना, कोऑर्डिनेटिव तरीके से आगे जो है रिसर्च किया गया। और ये बात ध्यान रखना, इसी समय वाजपेयी साहब ने जय जवान जय किसान और जय विज्ञान को फाइनली इस साइंस पॉलिसी में उन्होंने ऑफिशियल दर्जा दिलाया था। ठीक है, इसके बाद आते हैं आखिरी और अंतिम जो फोर्थ साइंस पॉलिसी है वो क्या है, डॉक्टर मनमोहन सिंह के जमाने में आई थी, है ना। इस समय क्या है, इसे science technology and innovation policy कहा जाता है, विज्ञान प्रौद्योगिकी एवं नवाचार नीति कहा जा, कही जाती किसे, 2013 में आई हुई चौथी साइंस पॉलिसी को। ठीक है, और आप एक इंपॉर्टेंट लिंक समझ पा रहे होंगे। देखो अगर हम बात करें 1983 से 10 जोड़ देंगे तो 1993, इसमें 10 जोड़ देंगे तो 2003, इसमें 10 जोड़ देंगे तो 2013 और इसमें 10 जोड़ देंगे तो 2023। यानी ये वो ईयर है 2023 जब हमारी पांचवी विज्ञान नीति that is about to launch, यानी कि ये हमारी अगली विज्ञान नीति फिफ्थ नंबर की वो लॉन्च किया जाना शेष है। Is it clear? तो ये साइंस पॉलिसी का सेगमेंट है। पहले और दूसरे के बीच में इतना लंबा गैप क्यों हुआ, क्या आप बता सकते हैं? इसके पीछे रीजन था, इस दौर में हमने तीन तीन बड़ी लड़ाइयां लड़ी, भारत चाइना, भारत पाकिस्तान के साथ दो बार, समझ में आ रहा होगा, 1962 में भारत चीन, 1965 में भारत पाकिस्तान, उसके बाद 1971 में अगेन भारत पाकिस्तान। तो तीन तीन लड़ाइयां लड़ने के कारण इतने ह्यूज लेवल पर इकोनॉमिक एंड इंफ्रास्ट्रक्चरल डिस्ट्रक्शन और हमारे जो कहना चाहिए ऑब्जेक्टिव है कहीं ना कहीं वो डेविएट हो ही जाती है। तो इसलिए हमने इस समय ये पूरा डिस्टर्बिंग एलिमेंट थे यहाँ पर, दैट्स वाई हमने अगली साइंस पॉलिसी लाने में काफी लंबा वक्त लिया, क्योंकि हमने जो हासिल करना था, जो लक्ष्य रखे थे, वो कहीं ना कहीं अभी डिस्टर्बिंग माहौल में नहीं हासिल हो पा रहे थे। आगे हमने तेजी से हासिल किया और इसके बाद 1983 के बाद कभी हमने पीछे मुड़ के नहीं देखा है। ठीक है, चलिए अब हम टेक्नोलॉजी को बेहतर तरीके से समझ पाएंगे। तो देखो भारत में अब अलग अलग टेक्नोलॉजी कैसे आती चली गई, हम स्टार्ट करेंगे यहां से, बहुत सरल शब्दों में समझेंगे। आप कौन है? आप हैं डॉक्टर शांति स्वरूप भटनागर। डॉक्टर शांति स्वरूप भटनागर को कहा जाता है, देख, कहा जाता है मॉडर्न साइंस एंड टेक्नोलॉजी का जो डिकेड आया 1940 में, 1940 के दशक में हम बात करते हैं साइंस एंड टेक्नोलॉजी का आधुनिक जो दशक है, उस दशक की कल्पना किनके नेतृत्व में प्रारंभ हुई थी? डॉक्टर शांति स्वरूप भटनागर साहब के। आपको पता होगा कि भारत में साइंस एंड टेक्नोलॉजी का जो हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है या हाईएस्ट अवार्ड है, सिविलियन ना कह के हाईएस्ट अवार्ड जो है, यानी विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी का सबसे बड़ा जो अवार्ड या प्राइज है भारत में, वो क्या है? डॉक्टर शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार है। तो डॉक्टर भटनागर जो हैं, doctor Shanti Swarup Bhatnagar renowned Indian scientist हैं, इनके नाम पर ही डॉक्टर शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार दिया जाता है। ये बात ध्यान रखना है। वर्ल्ड में कहा जाए, वर्ल्ड सिनेरियो में साइंस एंड टेक्नोलॉजी का सबसे बड़ा पुरस्कार कहा जाए तो वो नोबेल पुरस्कार है, आप सभी को पता है। लेकिन भारत में क्या है? डॉक्टर शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार है। ठीक है, अच्छा, अब यहां पर 1940 के बाद हमने कभी पीछे नहीं मुड़ के देखा। 1942 में हमने council of scientific and industrial research की स्थापना कर दी। ठीक है, जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी की सबसे बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है आज भी 2023 में भी। और इसके जो हेड कौन होते हैं? प्रधानमंत्री होते हैं। इनके नीचे कौन होते हैं? डायरेक्टर जनरल होते हैं। और 2023 में जो हमारे डायरेक्टर जनरल हैं वो कौन है? भारत की पहली महिला वैज्ञानिक हैं साइंस एंड टेक्नोलॉजी के इस सबसे बड़ी ऑर्गेनाइजेशन के डायरेक्टर जनरल, वो क्या है? डॉक्टर क्या है, आ, नल्ला थम्बी कलाई सेवी। ये भारत के जो ये एक इलेक्ट्रोकेमिस्ट हैं, ठीक है, और इनके नेतृत्व में सीएसआईआर जो है आज आगे बढ़ रही है। ये बात सबको समझ में आई। सीएसआईआर के डायरेक्टर जनरल एग्जाम में पूछा जा सकता है, क्योंकि ये याद रखना पहली महिला साइंटिस्ट हैं, है ना, डॉक्टर नल्लाथम्बी क्या है, कलाई सेवी, और ये पहले डायरेक्टर जनरल हैं। और आपके सीएसआईआर के चेयरमैन कौन होते हैं? तो प्रधानमंत्री होते हैं। क्लियर हुआ? डॉक्टर भटनागर के बारे में भी जान गए आपने। अब now focus on second point.
अब हम अलग-अलग टेक्नोलॉजी आती जा रही है तो एक एक टेक्नोलॉजी को डिकोड करते चल रहे हैं। आप कौन हैं? आप हैं डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा, जो क्या कहलाते हैं? Father of Indian nuclear programme या फादर ऑफ स्पेस टेक्नोलॉजी। तो भारत में इस nuclear, sorry, nuclear technology, my mistake, nuclear technology. Bharat में न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी या नाभिकीय प्रौद्योगिकी या परमाणु प्रौद्योगिकी कब आई थी भाई? तो 1945 में पहली बार डॉक्टर भाभा क्या करते हैं कि भारत में केरल एवं तमिलनाडु के कोस्टल रीजन में, केरल और तमिलनाडु के कोस्टल रीजन में क्या देखते हैं? मोनाजाइट देखते हैं। मोनाजाइट जहां होगा वहां पर वो मोनाजाइट किसका ओर है, अयस्क है, वो है थोरियम का ओर है। और थोरियम क्या है? एक रेडियो एक्टिव एलिमेंट है। रेडियो एक्टिव एलिमेंट से उन्होंने न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी बनाने के लिए आगे जो है प्लान किया। और उस समय चूंकि हम ब्रिटिश इंडिया थे, इसलिए वो डॉक्टर, वो डॉक्टर, अ, जो है भाभा कहां पर गए? डॉक्टर भाभा गए सर दोराबजी टाटा के पास, जो टाटा ग्रुप के मालिक हैं। और उनकी मदद से क्या है, 1945 में Tata institute of fundamental research की स्थापना कर देते हैं। देन आफ्टर क्या होता है कि भारत को कुछ बाद जो ये दो साल बाद, दो तीन साल बाद आजादी मिलती है, और दो साल आजादी मिलने के बाद 1948 आता है और भारत में एटॉमिक एनर्जी कमीशन यानी परमाणु ऊर्जा आयोग की स्थापना होती है। परमाणु ऊर्जा आयोग की स्थापना होती है। देन आफ्टर यहां पर बात करते हैं 1954 में हमारा जो है डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी भी बनता है। और सुनिए यहां पर एटॉमिक एनर्जी एस्टैब्लिशमेंट ट्रॉम्बे की स्थापना भी होती है। ये अगर आप नहीं जानते एटॉमिक एनर्जी एस्टैब्लिशमेंट ट्रॉम्बे, तो मैं आपको बता देता हूं, डॉक्टर भाभा की डेथ 1966 में एक रहस्यमयी तरीके से हो जाती है और उनको ही समर्पित करते हुए, उनके नाम को समर्पित करते हुए इसका नाम अब क्या कर देते हैं, भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर कर देते हैं। तो एईटी क्या है? भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर ही है। और यहां डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी क्या है? डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी ये विभाग है, ये विभाग है। और ये क्या है? आयोग है। तो आयोग और विभाग जब दोनों बनेगा, यानी पॉलिसी बनाएंगे, एग्जीक्यूट करेंगे, तो भारत में टेक्नोलॉजी आगे बढ़ेगी और बढ़ा भी। चीजों को समझते चलें, ये ऐसे राइटिंग में बहुत हेल्प करने वाली, आप अपने शब्दों में इसे लिख सकते हैं फिर होगे। इज इट क्लियर? तो father of nuclear technology doctor Bhabha. Bharat में न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी का सबसे बड़ी ऑर्गेनाइजेशन भा-, भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर, जिसका हेडक्वार्टर कहां पे है? ट्रॉम्बे में है। ठीक है, ये बात समझ में आई। अभी भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर के जो चेयरमैन कौन है, है ना, अजीत कुमार मोहंती, ए के मोहंती। डॉक्टर क्या है? अजीत कुमार मोहंती, ये क्या है भारत में अभी बार्क के जो है चेयरमैन है। क्लियर हुआ? चलें आगे बढ़ते हैं हम। अगला टेक्नोलॉजी देखिए, डिफेंस टेक्नोलॉजी। ये नाम किसी का मोहताज नहीं है, doctor APJ Abdul Kalam, missile man of India और मल्टी टैलेंटेड ऐसे साइंटिस्ट जो न्यूक्लियर साइंटिस्ट भी थे, जिन्होंने पोखरण टू में भी भारत के लिए योगदान दिया था। इन्हीं के नेतृत्व में भारत ने न्यूक्लियर बॉम्ब बनाने बनाया था। और इसके अलावा वो डिफेंस साइंटिस्ट भी थे, मिसाइल मैन कहते हैं क्योंकि उन्होंने मिसाइल बनाया था। और तीसरा वो स्पेस साइंटिस्ट भी थे। भारत का जो फर्स्ट सैटेलाइट आर्यभट्ट को जब हमने लॉन्च किया उसमें डॉक्टर कलाम का भी योगदान था। तो इसलिए इनको मैं मल्टी टैलेंटेड कहा। तो याद रखना, भारत में डिफेंस टेक्नोलॉजी आई कब? भाई 1958 में भारत में डीआरडीओ बना, defence research and development organisation, रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन, ठीक है। लेकिन भारत ने क्या किया, इस दौर में बड़ी-बड़ी चुनौतियों को फेस किया। वो बड़ी-बड़ी चुनौतियां क्या-क्या थी भाई, मैंने थोड़ी देर पहले ही बताया कि हमने देखा कि नाइनटीन, 1962 में, 1962 में साइनो इंडिया वॉर यानी इंडिया चीन लड़ाई। इसके बाद मैंने बताया कि 1965 में इंडो पाक, इंडो पाक। इसके बाद करते हैं कि 1971 में फिर से इंडो पाक लड़ाई हुई। तो सोचिए एक लड़ाई में हालत खराब हो जाती है। आप रशिया यूक्रेन का देख ही रहे होंगे, यहाँ तीन-तीन लड़ाइयां और एक ही दशक के अंदर लगभग कहेंगे तो 10 वर्षों में ही, तो भारत की हालत उस समय कितनी मुश्किल रही होगी आप समझ सकते हैं। और एक बात और भी याद रखें, ये वही डिकेड था जब 1966 में, ये 1966 में भारत के जो है डॉक्टर भाभा की क्या है रहस्यमयी विमान दुर्घटना में मौत हो गई थी। ये वही डिकेड था जब भारत के प्रधानमंत्री डॉक्टर, भारत के प्रधानमंत्री शास्त्री जी की डेथ हो गई थी, ठीक है। तो शास्त्री जी की डेथ भी क्या देखेंगे कि प्रधानमंत्री का डेथ होना तो ये बहुत बड़ी जो है एक क्षति थी। तो लाल बहादुर शास्त्री जी की डेथ के बाद जो है भारत थोड़ा अनस्टेबल उस समय भी हो गया था, ठीक है, ये बात ध्यान रखना। तो इस दौर में हमने जो डिफेंस को सेक्टर को लेकर आगे बढ़ाने का जो प्लान किया था वो धरा के धरा रह गया। फिर याद रखना 1979 से 1984 का एक समय कार्यकाल आता है किसका, इंदिरा गांधी का। इनको आयरन लेडी यूं ही नहीं कहा जाता, उनके नेतृत्व में डॉक्टर कलाम को जो है उनको जो है आगे बढ़ाया जाता है, उनको लीडरशिप दी जाती है डॉक्टर कलाम को, और उनको फ्री हैंड दिया जाता है कि आप डिफेंस सेक्टर को आगे बढ़ाइए। फिर डॉक्टर कलाम ने भारत में एक ऐसा प्रोग्राम लाते हैं, आईजीएमडीपी प्रोग्राम, Integrated guided missile development programme, यानी भारत का स्वदेशी मिसाइल प्रोग्राम कब? 1983 से। और फिर भारत कभी पीछे मुड़ के नहीं देखता है और भारत पृथ्वी, अग्नि, त्रिशूल, नाग और आकाश जैसे बड़े-बड़े मिसाइल बनाती है। और इस जर्नी को आगे बढ़ाकर भारत में लाइक डॉक्टर कलाम, जिसको 1983 में जिस प्रोग्राम को स्टार्ट किए थे, वर्ष 2008 आते आते अब सभी चीजों को कंप्लीट कर लेते हैं, यानी भारत को मिसाइल के सेक्टर में आत्मनिर्भर कर देते हैं। ये 1983 याद रखना, मैंने बताया था साइंस पॉलिसी भी आई थी जिसमें हमने सेल्फ रिलायंट या सेल्फ इंडिपेंडेंट का सपना देखा था, उसे डॉक्टर कलाम ने कर दिखाया। ठीक है, ये बातें समझ में आई। और इसलिए इनको मिसाइल मैन कहा जाता है। मिसाइल वुमेन किनको कहा जाता है? डॉक्टर टेसी थॉमस को कहा जाता है, क्योंकि डॉक्टर कलाम को असिस्ट कर रहे थे, उसके बाद उनकी परंपरा को आगे बढ़ाते हैं डॉक्टर टेसी थॉमस, और अग्नि सीरीज जैसे महत्वपूर्ण मिसाइल बनाते हैं। और इस प्रकार भारत में लाइक कहा जाता है उनको, अग्निपुत्री भी कहा जाता है, क्योंकि अग्नि सीरीज के मिसाइल को बनाए थे। अब आते हैं renowned Indian scientist doctor Vikram Sarabhai. ये पहले क्या कर रहे थे भाई? ये फिजिक्स रिसर्च लैबोरेटरी में क्या है, अहमदाबाद में रिसर्च कर रहे थे। ठीक है, भौतिक विज्ञान प्रयोगशाला या भौतिक अनुसंधान प्रयोगशाला फिजिक्स रिसर्च लैबोरेटरी में। और इनको बुलाया जाता है 1962 में और कहा जाता है भाई भारत में स्पेस सेक्टर को आप स्टैब्लिश करिए और आगे बढ़ाइए। एक्चुअल में इसके पीछे की जर्नी को थोड़ा सा मैं बताना चाहूं तो देखिए कि 1958 में हमने डिफेंस टेक्नोलॉजी के लिए डीआरडीओ बना दिया था और उसके पहले न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी स्टैब्लिश हो ही गई थी। उस दौर में कुछ डिलेमा भी थी साइंटिस्ट के बीच में कि अभी इसी टेक्नोलॉजी को आगे बढ़ाने देते हैं, साइंस स्पेस टेक्नोलॉजी को कुछ समय बाद लाते हैं, इंट्रोड्यूस करते हैं। लेकिन फिर कहा गया नहीं, हमको साइंस टेक्नोलॉजी में स्पेस सेक्टर को भी आगे ले जाना है। तो फिर एक कमेटी बना दी जाती है और इस कमेटी के चेयरमैन कौन होते हैं? डॉक्टर साराभाई। और कहते हैं कि एक्सप्लोर करिए कि भारत में स्पेस टेक्नोलॉजी में क्या-क्या संभावनाएं हैं। और डॉक्टर साराभाई तुरंत कहते हैं कि भारत को तुरंत स्पेस टेक्नोलॉजी में आगे जाना चाहिए। और फिर 1963 में अगले ही वर्ष हम नाइकी अपाचे को लॉन्च करते हैं, जो स्पेस में भारत का प्रथम प्रयास था। जिस नाइकी अपाचे को हमने छोड़ा था वो साइकिल से ले जा रहे वाली चीजें आप देखिए होंगे, ठीक है, वो फोटो देखिए होंगे। तो आप यहाँ पे समझें, उस दौर से लेकर आज हम चंद्रयान, गगनयान जैसे बड़े-बड़े प्रोजेक्ट लॉन्च कर रहे हैं, ये कोई छोटी-मोटी डेवलपमेंट नहीं है, ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। सोचिए कहाँ 1960 के समय में, आ, उसके पहले कहा जाए कि, आ, रशिया जो है, यूएसएसआर था जो है, वो अपना यूरी गागरिन और उन लोगों को सबको क्या है लॉन्च कर चुके थे, है ना, एस्ट्रोनॉट लॉन्च कर चुके थे, है ना, लाइका को लॉन्च कर चुके थे। उसके बाद हमने देखा कि यूरी गागरिन को इसी 60 के डिकेड में आगे भेजा गया था। उसके बाद आपको पता होगा 1969 में अपोलो 11 मिशन हुआ था, जब नील आर्मस्ट्रॉन्ग और एडविन ऑल्ड्रिन मून पर पहुंच गए थे।
उस दौर में हम स्पेस टेक्नोलॉजी को स्टैब्लिश कर रहे थे। लेकिन उसके बाद किस प्रकार आगे बढ़ता चला गया आप नोटिस कर पा रहे होंगे कि इसके बाद भारत में 1969 में इसरो बन गया भाई। इसके बाद हम देखते हैं कि 1972 में स्पेस का जो है डिपार्टमेंट भी बन गया और स्पेस का क्या बन गया, कमीशन भी बन गया, यानी कि आयोग भी बन गया, विभाग भी बन गया। और फिर इसरो ने कभी पीछे मुड़ के नहीं देखा। 1975 में हमने 19 अप्रैल 1975 में हमने आर्यभट्ट को लॉन्च कर दिया, आर्यभट्ट को लॉन्च कर दिया जो भारत का पहला सैटेलाइट है। I hope ये जर्नी को आपने समझ पाए होंगे, ठीक है। और प्रेजेंट सिनेरियो में देखते हैं कि हम दुनिया के टॉप 4 स्पेस एजेंसी में शुमार हैं। और इसमें आप लोगों को यह भी बात रखनी है कि चंद्रयान के बाद हम गगनयान और गगनयान के बाद हम अपना खुद का स्पेस स्टेशन बनाने के लिए भी आगे कदम बढ़ाएंगे, तो ये बात ध्यान रखना। नाउ यहां पर आता है हमारे पास है इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी। आप इन महान ये शख्सियत को शायद नहीं जानते होंगे, ये मैं बता देता हूं। ये हैं एफ सी कोहली साहब, जो भारत में पायोनियर कहा जाता है इनको। एफ सी कोहली साहब, फकीरचंद कोहली साहब को कहा जाता है आईसीटी का पायोनियर इन इंडिया, आईटी का पर्टिकुलरली कहा जाता है। आईटी यानी सूचना प्रौद्योगिकी। ये कौन है? टीसीएस के फर्स्ट चेयरमैन थे। टीसीएस क्या है? भारत में सॉफ्टवेयर की सबसे जायंट कंपनी, ठीक है, यानी कि सॉफ्टवेयर की सबसे बड़ी कंपनी क्या नाम है? टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज। इसके फर्स्ट चेयरमैन थे कौन? एफसी कोहली साहब, फर्स्ट चेयरमैन थे एफसी कोहली साहब। और इसके बाद आप सभी को पता है कि लाइक अजीम प्रेम जी, है ना, आपका नंदन नीलेकणी, है ना, एन आर नारायण मूर्ति जैसे बड़ी बड़ी शख्सियत आ, आते हैं और भारत को आईटी के सेक्टर में और आगे ले जाते हैं। तो आईटी के जो जायंट हैं, आईटी के फादर कौन है? एफसी कोहली का साहब को कहा जाता है। लेकिन आपको एक बात और समझनी है कि सैम पिट्रोडा, सैम पिट्रोडा और राजीव गांधी, ये दोनों के संयुक्त प्रयास से 1984 और 85 में भारत में आईसीटी का प्रवेश होता है, सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी का प्रवेश होता है, और फिर भारत की फर्स्ट कंप्यूटर पॉलिसी भी यहां लाई, लाई जाती है। और फिर भारत कभी पीछे मुड़ के नहीं देखता है। आज हम कहां खड़े हैं भाई? आज हम 5G पे खड़े हैं। अभी जल्दी ही हम 6G की ओर जाएंगे। दुनिया 6G से 7G की ओर जा रही है, ठीक है। तो हमको समझनी है, अभी हम टेक्नोलॉजी में 5G में जरूर हैं, लेकिन बहुत जल्द हम 6G की ओर मूव करने वाले हैं। नाउ हम 7G की ओर भी, दुनिया जब आगे जा रही है तो हम भी जाएंगे। तो आने वाले समय में आप एक्सपेक्ट ही नहीं कर सकते कि टेक्नोलॉजी कितनी बदल जाएगी।
ड्रेस्टिकली बदल जाएगी, इसलिए टेक्नोलॉजी के साथ कदम से कदम मिलाते चलिए, ठीक है, यहां पर याद रखना। यहां पर आते हैं फिर एग्रीकल्चर टेक्नोलॉजी, आप इनको जानते होंगे, ये हैं doctor M S Swaminathan. Doctor M S Swaminathan, doctor M S Swaminathan को क्या कहा जाता है? दो नाम से जाना जाता है। पहला नाम तो आप सभी जानते होंगे, father of green revolution Indian context में। Father of green revolution global concept context में किसे कहा जाता है? डॉक्टर नॉर्मन बोरलॉग को कहा जाता है। लेकिन Indian father of green revolution किनको कहा जाता है? डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन को कहा जाता है। और याद रखना, इनको फादर ऑफ एग्रीकल्चर टेक्नोलॉजी भी कहा जाता है, फादर ऑफ एग्रीकल्चर टेक्नोलॉजी भी कहा जाता है डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन को, ठीक है। अच्छा, एग्रीकल्चर टेक्नोलॉजी की बात करते हैं तो मैंने बताया था कि 1929 में आपको देखते हैं कि Indian council of agriculture research की स्थापना हो जाती है उस समय, इसका नाम imperial council of agriculture research था। आगे यदि हम बात करते हैं कैसे आगे बढ़ता चला गया, तो इनके बहुत सारे अलग-अलग रिसर्च सेंटर्स हैं भारत में आज, ठीक है। और इस प्रकार एग्रीकल्चर टेक्नोलॉजी के सेक्टर में भारत आगे बढ़ा और इसी के कारण जो है आज नए-नए उन्नत प्रकार के हाइब्रिड टाइप के क्या है आपके क्रॉप देखने को मिलते हैं, जिसमें कि अगर आप बात करें जो बहुत कॉमन है बीटी कॉटन, जो बायोटेक्नोलॉजी में भी पढ़ेंगे, बीटी कॉटन, ठीक है, बायोटेक्नोलॉजी का, का ही प्रोडक्ट है बीटी कॉटन, है ना। यहाँ पर बीटी कॉटन के बाद बीटी ब्रिंजल भी है, ठीक है, जिसको जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप भी कहा जाता है, जीएम क्रॉप भी कहा जाता है, ठीक है। ये बात याद रखना। भारत में अगर एग्रीकल्चर टेक्नोलॉजी को थोड़ा और बेहतर तरीके से समझा जाए तो एग्रीकल्चर में आजकल डेयरी को भी शामिल कर दिया गया है। तो डेयरी के में देखते हैं कि दुग्ध क्रांति यानी कि ऑपरेशन फ्लड यानी कि व्हाइट रिवॉल्यूशन, तो उस केस में एक नया नाम आ जाएगा। क्या नाम है? फादर ऑफ व्हाइट रिवॉल्यूशन बताइए भाई। ये नाम डॉक्टर वर्गीस कुरियन है, जो फादर ऑफ व्हाइट रिवॉल्यूशन या श्वेत क्रांति के पिता। ये कौन है? हरित क्रांति के पिता, और ये एग्रीकल्चर टेक्नोलॉजी के भी पिता कहलाते हैं भारत में, ठीक है। चलें आगे बात करते हैं। यहाँ पर अगला टेक्नोलॉजी आता है बायोटेक्नोलॉजी, है ना। तो यहाँ पर प्रोफेसर पी के भार्गव, ठीक है, प्रोफेसर जो है पी के भार्गव, इनको जो है कहा जाता है, डॉक्टर भार्गव को कहा जाता है भारत में पायोनियर ऑफ लाइक बायोटेक्नोलॉजी, ठीक है। बायोटेक्नोलॉजी के बहुत सारे सेगमेंट हो सकते हैं, उसमें एक है डीएनए फिंगरप्रिंटिंग। डीएनए फिंगरप्रिंटिंग के फादर कौन है कहा जाता है, तो उस केस में इनका नाम जरूर याद रखें। क्या है बताइए भाई? इनका नाम है प्रोफेसर या डॉक्टर, ठीक है। देखो एलेक जेफरी को कहा जाता है फादर ऑफ डीएनए फिंगरप्रिंटिंग, लेकिन डॉक्टर लालजी सिंह को कहा जाता है फादर ऑफ इंडियन फिंगरप्रिंटिंग, या फिर कहा जाए Indian father of DNA fingerprinting, ठीक है। डॉक्टर क्या है? लालजी सिंह। डॉक्टर लालजी सिंह को कहा जाता है Father of Indian father of DNA fingerprinting, ठीक है, ये इंडियन कंटेक्स्ट में। और ग्लोबल कंटेक्स्ट में क्या कहा जाता है? मैंने कहा एलेक जेफरी को कहा जाता है। उन्होंने कहा कि सात बिलियन अगर लोग हैं पूरी दुनिया में, उन्होंने नहीं कहा था, लेकिन मैं डीएनए फिंगरप्रिंटिंग की बात कह रहा हूं कि उनका कहना था कि डीएनए फिंगरप्रिंटिंग सबका अलग अलग होता है, आपका अंगूठे का निशान अलग अलग होता है। तो सात बिलियन लोग जो है ना, तो सबके जो है फिंगरप्रिंट अलग अलग होंगे, सबके डीएनए अलग अलग होंगे। तो ये एक बहुत बड़ा एक लॉजिक था जिसके बेस पे आज देखते हैं क्रिमिनल को पकड़ने के लिए हम क्या करते हैं, फोरेंसिक साइंस की मदद से आसानी से उसे पकड़ सकते हैं। डीएनए दुनिया का सबसे स्टेबल चीजों में से एक चीज है, सबसे स्टेबल थिंग है कहा जाए, सबसे स्थायी वाली चीजें हैं। किसी क्रिमि कहीं पर क्राइम हुआ, किसी का बाल गिरा है, सलाइवा गिरा है, ब्लड गिरा है, तो उसकी मदद से आसानी से आप उस क्रिमिनल को पकड़ सकते हो, ठीक है। तो डीएनए फिंगरप्रिंटिंग, फोरेंसिक साइंस, बायोटेक्नोलॉजी के और दूसरे सेगमेंट जिसमें कि हम हाइब्रिड क्रॉप बनाते हैं, जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप बनाते हैं, ठीक है। आजकल देखते हैं स्टेम सेल वाली टेक्नोलॉजी वगैरह है, सब ये आगे बढ़ रही है। तो प्रोफेसर भार्गव ने उन्होंने स्टार्ट किया था, उसके बाद जो है आगे देखते हैं कि डीएनए फिंगरप्रिंटिंग और अलग अलग सेगमेंट भी आगे बढ़ रहे हैं, ठीक है, ठीक है, ये बात ध्यान रखना। नाउ यहाँ पर अगला आता है और लास्ट टेक्नोलॉजी है नैनो टेक्नोलॉजी। तो नैनो टेक्नोलॉजी की ये नाम को जानते हैं, भारत में ही नैनो टेक्नोलॉजी कब आया था? सन 2001 में आया था। और इसके जो है फादर कौन है? Doctor C N R Rao. बताइए doctor C N R Rao कौन है भाई? ये वर्ष 2014 में है ना, सचिन तेंदुलकर साहब के साथ इनको भारत रत्न मिला था, यानी भारत का highest civilian award Bharat Ratna doctor C N R Rao को कहा जाता है father of nuclear technology. Father of nuclear technology doctor C N R Rao को कहा इसलिए जाता है क्योंकि नैनो टेक्नोलॉजी के सेगमेंट को इन्होंने आगे बढ़ाने का काम किया। और ये नैनो टेक्नोलॉजी वास्तव में एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जो वास्तव में फ्यूचर को पूरी तरह से ट्रांसफॉर्म करने की क्षमता रखता है, ठीक है। तो ये बात ध्यान रखना doctor C N R Rao के बारे में। नाउ यहाँ पे आता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एंड रोबोटिक्स। आपको यहाँ पे याद रखना है ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कंप्यूटर का सिक्स जनरेशन है। कहीं कहीं पर आप पढ़ते होंगे फिफ्थ जनरेशन, लेकिन ये सिक्स जनरेशन याद रखना, जिसमें आप जानते हैं कि किस प्रकार हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद से, कृत्रिम बुद्धिमत्ता की मदद से, आपने रोबोट मूवी देखी होगी रजनीकांत की, तो वो सीधा परफेक्ट एग्जाम्पल है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का, ठीक है। यानी कि एक मनुष्य जैसा ही आप काम करा सकते हैं इस कंप्यूटर को। तो शुरुआत में इनके अलग अलग पीढ़ियां, थर्ड जनरेशन कहा जाता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को।
ओवरऑल किसका थर्ड जनरेशन? इस रोबोटिक्स का थर्ड जनरेशन। ओवरऑल कंप्यूटर का सिक्स जनरेशन कहा जाएगा आपका लाइक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, और रोबोटिक्स का थर्ड जनरेशन कहलाता है एआई। ठीक है, जिसमें कि आगे यहां पर समझें, इसके बारे में थोड़ा जानें, ये कौन है भाई? जोसेफ एंजलबर्गर साहब हैं, जिनको फादर ऑफ रोबोटिक्स कहा जाता है। ये रोबोटिक्स क्या है? थर्ड जनरेशन है। थर्ड जनरेशन देखो, पहला जनरेशन क्या है, जब रोबोट बनाया गया तो रोबोट में क्या है, रोबोट मतलब सब कंप्यूटर का ही पार्ट है, कंप्यूटर की मदद से ही वहां पे सॉफ्टवेयर हार्डवेयर लगते हैं, उसे इंस्टॉल किया जाता है सॉफ्टवेयर को, अकॉर्डिंगली उसे काम कराया जाता है। जो सॉफ्टवेयर डालोगे उसी के अनुसार काम करोगे। तो पहले रोबोट से क्या है, केवल इंडस्ट्रियल वर्क होते थे। उसके बाद सेकंड लेवल पे जब सेकंड जनरेशन आया रोबोट का, उसमें कैम, कैमरे सेंसर्स वगैरह लगा दिए गए और सेकंड जनरेशन में कुछ फैक्ट्री से रिलेटेड या दूसरे मल्टीपर्पज काम कराने लगे। पहले में भी इंडस्ट्री में करते थे, सेकंड में भी करते थे, लेकिन सेकंड में इसका कार्य का जो दायरा है वो बढ़ गया। थर्ड जो आता है ये है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। तो रोबोटिक्स का थर्ड जनरेशन और ओवरऑल कंप्यूटर का सिक्स जनरेशन, ये कहलाता है एआई। इस एआई की खोज बहुत पहले हो गई थी, जब अरेबियन लाइक एक एक जो कहना चाहिए साइंटिस्ट कहेंगे फादर ऑफ रोबोटिक्स, इनको कहा जाता है इस्माइल अल जजारी, ठीक है। और बाद में मॉडर्न फादर ऑफ जो है रोबोटिक्स इनको कहा जाता है, वो कहा जाता है father of robotics Joseph Engelberger को कहा जाता है। तो इस प्रकार आप देखते क्या हैं कि अलग अलग प्रकार के डिफरेंट टाइप के जो हैं टेक्नोलॉजी भारत में आते चले गए। भारत में एआई को लेकर जो सबसे बड़ी संस्थानों, सबसे बड़े सिटीज में से एक है, एक है हैदराबाद, दूसरा है बेंगलुरु। ये दोनों जगह बड़े लेवल पे हो रहे हैं। और नैनो टेक्नोलॉजी में भी याद रखना बेंगलुरु एक बड़ा सेंटर है, ठीक है। ये बातें आपको क्लियर हो गई हुई। अच्छा, अब आप लोगों को यहां पर समझाना है ट्रिक ऑफ द डे. जैसे कि हर टॉपिक में कुछ ट्रिक्स बताता हूं, तो आपको दो महत्वपूर्ण ट्रायंगल बता रहा हूं। एक है मैजिक ट्रायंगल, मैजिक ट्रायंगल जिसकी मदद से हम क्वेश्चंस बना सकते हैं। जादुई त्रिभुज क्यों जादुई त्रिभुज है, इसको हम दो ट्रायंगल की मदद से समझा सकते हैं। तो देखो मैजिक ट्रायंगल क्या है, मैजिक ट्रायंगल में एक ट्रायंगल बनाएं और ये मैजिक ट्रायंगल बेसिकली कहां काम आता है, करंट इलेक्ट्रिसिटी के क्वेश्चन सॉल्व करने में। करंट इलेक्ट्रिसिटी यानी कि धारा विद्युत के क्वेश्चन सॉल्व करने में। अब ये प्रीलिम्स में भी पूछा जाता है, मेंस में भी पूछा जाता है। मेंस में खासकर विशेष तौर पे यहाँ पर प्रश्न बनते हैं। अगर वनडे पेपर दोगे, कोई साइंस बेस्ड क्वेश्चन देंगे तो वहां पर ये ट्रायंगल काम आएगा, जिसमें कि इस ट्रायंगल को हम तीन सेगमेंट में डिवाइड कर देते हैं, तीन सेगमेंट में डिवाइड कर देते हैं यहां पर इस प्रकार। और यहां पर V यानी कि वोल्टेज या पोटेंशियल, विभव, I यानी कि करंट या धारा, और R यानी कि रेजिस्टेंस यानी प्रतिरोध।
अगर आपको आई पूछा जाए तो वी अपॉन आर कर दो, अगर आर पूछा जाए तो वी अपॉन आई कर दो, अगर वी पूछा जाए तो आई इंटू क्या कर दो, आई इंटू क्या है आर कर दो। बस ये छोटा सा निमोनिक्स आप याद रखना। जैसे आप जानते हैं V is proportional to I, जहां पर V को प्रोपोर्शनल चिन्ह हटाने के लिए V equal to R I, R बराबर V अपॉन I। अगर हम चलो ये जान तो लेते हैं हम ओम्स लॉ के हिसाब से, ओम के नियम के हिसाब से, लेकिन आप इस मैजिक ट्रायंगल को जरूर याद रखें, इसमें आपको जल्दी याद करने में बहुत हेल्प मिलेगी। क्लियर हुआ? सबको समझ में आया? अच्छा, अब ये मैजिक ट्रायंगल के बाद मैं आगे जो है पावर ट्रायंगल बता देता हूं। पावर ट्रायंगल क्या है, पावर ट्रायंगल क्या है इसे याद रखने के लिए, अच्छा पावर ट्रायंगल को में क्या है वो मैजिक ट्रायंगल भी काम आएगा, तब असली मैजिक तो यहां देखने को मिलता है। तो पावर ट्रायंगल में फिर से क्या बना लीजिए, इस प्रकार एक ट्रायंगल बना दीजिए, जिसे फिर से तीन भाग में डिवाइड कर लीजिए भाई, फिर से तीन भाग में डिवाइड कर लीजिए। और इसमें आप लोगों को याद रखना होगा जो आ, कहा जाए धारा का जो है थर्मल इफेक्ट, यानी करंट का जो थर्मल इफेक्ट है, विद्युत धारा का जो ऊष्मीय प्रभाव या तापी प्रभाव है, वहां पर एक पावर निकालना है। उसके बाद यहां पर अलग-अलग प्रकार के जो प्रश्न पूछे जाते हैं इस पावर ट्रायंगल की मदद से बना सकते हैं। तो इसे भी चलो समझ लेते हैं। तो पावर ट्रायंगल में यहां पर समझते हैं, तीन ट्रायंगल बनाने के बाद आप यहां पर पावर यानी शक्ति पी लिख दो, यहां पर क्या है आई यानी धारा, और यहां पर वी। तो इसकी मदद से आप निकाल सकते हो। जैसे कि आपको पता है कि अगर P निकालना है तो P इक्वल टू क्या होता है, I इंटू वी कर लो। अगर आपको I निकालना है तो यहां पर I निकालना है तो P अपॉन वी कर लो, यहां पर P अपॉन वी कर लो। और यहां पर V निकालना है तो P अपॉन I कर लो, यहां पर V निकालना है तो यहां पर P अपॉन I कर लो। तो इसके बेस पे याद रखना। अच्छा, यहां पर आपका पावर ट्रायंगल में आपका मैजिक ट्रायंगल कैसे अप्लाई करोगे भाई, तो इस केस में याद रखना हमने वहां पर पढ़ा था V is proportional to I R, तो यहां पर V की वैल्यू रखते चलो ये भाई, तो आपको अलग-अलग प्रकार के आंसर्स मिलते चलेंगे। ठीक है, V की वैल्यू रख दो। अगर यहां पर पता है, जैसे कि आप थोड़ा समझें, V अगर पूछा गया है, V अगर पूछा गया है, P और I की वैल्यू आपको निकालना है, तो हम पहले देख लेते हैं P जो है, P की वैल्यू I इंटू वी कर लो, तो I तो दिया ही होगा, V कहां से निकाल लो, यहां से निकाल लो। ठीक है, तो अकॉर्डिंगली आप इस ओम्स लॉ को सीधा सीधा इस पावर ट्रायंगल में आप इंक्लूड कर देते हैं तो बहुत सारे प्रश्न आसानी से बन जाते हैं। ठीक है, एक बार करके देखिएगा, कहीं पर कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में जरूर पूछिएगा। ठीक है, तो आज के लिए हम इतना ही रखते हैं, मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास में नए टॉपिक के साथ। Thank you so much, have a nice day.